तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने IGNOU में Admission लिया है July 2024 सेशन में, तो Admission लेने के बाद आपको कब क्या करना होता है, IGNOU में आपका पढ़ाई कैसे होता है, आपका एग्जाम कब होगा, कब आपको Assignment सबमिट करना होगा, किताबें आपको कब दिया जाएगा, आपका क्लासेस कब होगा, आपका Induction Meeting कब होगा और IGNOU से आप गोल्ड मेडल का अवार्ड कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आज मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि IGNOU में Admission लेने के बाद बच्चों को कब क्या करना होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। IGNOU में Admission Confirm होने के बाद आपको कब क्या करना होता है, जो भी चीज़ें अभी आगे मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ वो ओडीएल प्रोग्राम यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग और साथ ही में ऑनलाइन प्रोग्राम दोनों के लिए ही सेम रहेगा। पहले हम बात करते हैं Admission कंफर्मेशन के बारे में। तो IGNOU में जब आपका Admission Confirm हो जाता है तो IGNOU के तरफ से एक ऐसा Confirmation Mail आएगा आपके रजिस्टर ईमेल आईडी पर, जिस पर आपका नाम लिखा रहेगा और आपका प्रोग्राम कोड वगैरह, आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट दिया गया है, आपके पास क्या क्या सब्जेक्ट रहेगा फर्स्ट ईयर में या फिर फर्स्ट सेमेस्टर में, यहाँ पर आपको बताया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आपका इनरोलमेंट नंबर भी यहाँ पर दिया जाता है। सिक्योरिटी के लिए मैंने इसको हाइड कर दिया है। साथ ही में आपका रीजनल सेंटर कौन सा है, आपको कौन सा स्टडी सेंटर अलॉट किया गया है, स्टडी सेंटर का क्या एड्रेस है, सब कुछ इस ईमेल में लिखा हुआ रहता है। और जब आपका IGNOU में Admission Confirm हो जाता है तो आप अपना सबसे पहले आईडी कार्ड डाउनलोड कीजिए। ऐसा आपका आईडी कार्ड रहता है जिसे आपको डाउनलोड करना होगा और लेमिनेट करवा करके रखना होगा। और ये आईडी कार्ड को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो ये जो आपका Admission का पोर्टल है यहाँ पर आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना होगा। यूजर नेम पासवर्ड वगैरह डालने के बाद जब लॉगिन करेंगे तो यहीं से आप आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और इनरोलमेंट नंबर भी आप यहीं से निकाल सकते हैं Admission Confirm होने के बाद। और जब IGNOU में आपका Admission Confirm हो जाता है, इनरोलमेंट नंबर आपको मिल जाता है, तो आपको क्या करना है, जो आपका Student Managment Portal है वहां पर आपको पहले अकाउंट को लॉगिन करके आपका जो भी details है जो आपने IGNOU में दिया उसे आपको वेरीफाई करना होगा। कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो ये जो पोर्टल है इसका नाम है Student Managment Portal. अकाउंट में लॉगिन करने के लिए इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर डालेंगे और जो भी आपका प्रोग्राम कोड है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। एक ऐसा वेरिफिकेशन कोड आएगा जिसे सेम टू सेम यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपका सभी details आपको दिखाया जाता है, enrolment number, program code, program कौन सा मीडियम में है और आपका जैसे कि यहाँ पर नाम, father name, date of birth और डेट ऑफ बर्थ में यहाँ पर कुछ चीजें हाइड करके दिखाया जाता है सिक्योरिटी के लिए, तो आपको यहाँ पर परेशान नहीं होना है। और एड्रेस वगैरह दिखाया जाता है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, कुछ चीजें इसमें आपका ब्लर रहेगा और स्टडी सेंटर, साथ ही में आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट दिया गया फर्स्ट ईयर में यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या चीजें चेक करना है, Admission का जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उस पर जो details लिखा हुआ है और यहाँ पर जो details दिया गया है ये दोनों ही सेम होना चाहिए। अगर कुछ भी यहाँ पर गलत अपडेट हुआ है तो ये सही करवाने के लिए आपको रीजनल सेंटर पर जाना होगा, फिर वहां पर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म लिखना होगा, सही कर दिया जाएगा।
और यहाँ पर भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर आपका कोई भी गलत चीज़ अपडेट हो जाता है और सही करवाने के लिए रीजनल सेंटर पर जाते हैं, वहाँ पर आप प्रूफ कर देते हैं कि ये गलती IGNOU के तरफ से हुआ है तो सही करवाने में कोई भी पैसा नहीं लगेगा। लेकिन गलती आपके तरफ से हुआ है तो जितना भी निर्धारित फीस रहता है करेक्शन का वो आपको देना होगा। और जब IGNOU में आपका Admission Confirm हो जाता है तो ये जो आपका एडमिशन का पोर्टल है जहाँ से आपने एडमिशन लिया है, तो इस पोर्टल को अब आप भूल जाइए। अब जो आपका सभी काम है वो स्टूडेंट पोर्टल से होगा। इनरोलमेंट नंबर मिलने के बाद जो आपका ये स्टूडेंट पोर्टल है, यहाँ पर आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। ये है स्टूडेंट पोर्टल। सभी पोर्टल का लिंक भी मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स फिलअप करना होगा, जैसे कि प्रोग्राम कोड वगैरह, इनरोलमेंट नंबर, नाम और सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। फिर आपको पासवर्ड सेट करना होगा, आपका अकाउंट बन जाएगा। यहाँ पर अकाउंट कैसे बना सकते हैं, अकाउंट बनाने के बाद क्या क्या सर्विस इस पोर्टल पर आपको दिया जाता है, कैसे इस्तेमाल करना है, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। इस वीडियो में आपको सभी जानकारी और अच्छे से भी मिल जाएगा। और अब हम बात करते हैं Induction Meeting के बारे में। तो IGNOU में क्या रहता है कि जब आपका Admission Confirm हो जाता है तो उसके बाद आपका Induction Meeting होता है। ये ऑनलाइन भी हो सकता है या फिर ऑफलाइन भी हो सकता है। ऑफलाइन होता है तो जो आपका स्टडी सेंटर रहता है वहां पर आपको जाना होगा, और ऑनलाइन होता है तो आप कहीं से भी मोबाइल से भी उसमें आप शामिल हो सकते हैं। अब Induction Meeting में क्या होता है वो आप समझिए। Induction Meeting में आपको ये बताया जाता है कि IGNOU में जब आप एडमिशन लेते हैं तो Admission Confirm होने के बाद आपको कब क्या करना होता है। जैसे कि अभी मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ जो चीजें वही चीजें आपको वहाँ Induction Meeting में भी बताया जाएगा। Induction Meeting आपका एक घंटे का, दो घंटे का या फिर तीन घंटे का हो सकता है। और अब हम बात करते हैं IGNOU के Exam System के बारे में। तो इसको लेकर के बहुत ज्यादा बच्चों में कंफ्यूजन रहता है, तो इसको आप बहुत ही ध्यान से समझिए। IGNOU में क्या रहता है कि अगर आपने मान लीजिए कि अभी एडमिशन लिया है July 2024 सेशन में, तो इसमें जो आपका प्रोग्राम रहता है या तो ईयरली बेस्ड रहता है या फिर सेमेस्टर बेस्ड रहता है। तो अगर आपने किसी भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में अभी एडमिशन लिया है July 2024 में, तो आपका जो एग्जाम है वो होगा जून 2025 में। और अगर आपने किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, जैसे कि बीसीए, एमसीए या फिर एमबीए में अभी एडमिशन लिया है July 2024 में, तो आपका जो एग्जाम है वो होगा दिसंबर 2024 में। और IGNOU में ये रहता है कि एग्जाम देने से पहले आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका एग्जाम फीस ऑनलाइन सबमिट करना होता है। अब एग्जाम फॉर्म वगैरह कब आता है, कितना फीस वगैरह रहता है, वो भी हम बात कर लेते हैं। तो IGNOU में जो एग्जाम है वो दो सेशन में होता है, एक होता है जून सेशन में, एक दिसंबर सेशन में। जून सेशन एग्जाम के लिए जो एग्जाम फॉर्म है वो ज्यादातर नॉर्मली मार्च के फर्स्ट वीक में आ जाता है, और दिसंबर एग्जाम के लिए जो एग्जाम फॉर्म है वो सितंबर के फर्स्ट वीक में आ जाता है। एग्जाम फीस की बात करें तो थ्योरी सब्जेक्ट का फीस रहता है पर सब्जेक्ट टू हंड्रेड रुपीज। अगर इसमें बदलाव किया जाता है तो IGNOU के वेबसाइट पर आपको बता दिया जाएगा। अभी के लिए दो सौ रुपए ही है।
और जब आप एग्जाम दे देते हैं तो जो आपका रिजल्ट है वो 40 से 45 वर्किंग डेज में आ जाता है। और एग्जाम देने के बाद अगर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि अगले सेशन में फिर से एग्जाम दे सकते हैं। उसके लिए आपको फिर से एग्जाम फीस बस सबमिट करना होता है। और IGNOU में एग्जाम में पास होने के लिए कितना पासिंग नंबर रहता है वो सभी प्रोग्रामों में अलग अलग निर्धारित किया गया है। तो अगर आपको इसके बारे में भी डिटेल में जानकारी चाहिए तो एक वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, उसको आप देख सकते हैं। और अगर इनमें से कोई भी चीज आपको समझ में नहीं आया है, कुछ कंफ्यूजन है और अभी आपने July 2024 में एडमिशन लिया है किसी भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में, किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने असाइनमेंट के बारे में, एग्जाम के बारे में, असाइनमेंट क्वेश्चन पेपर के बारे में कि आपको कौन सा क्वेश्चन पेपर वगैरह डाउनलोड करना होगा, वो सब चीजें मैंने इस वीडियो में बता रखा है। असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर में बच्चों का बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि यहाँ पर जब आप क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करने के लिए आएंगे तो बहुत सारे आपको क्वेश्चन पेपर मिलेंगे और ऐसे में आपके लिए कौन सा वैलिड क्वेश्चन पेपर रहता है, अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप इसी वीडियो को देख सकते हैं। इसमें मैंने पूरा डिटेल में अच्छे से बता रखा है क्वेश्चन पेपर के बारे में भी कि जैसे कि आपका ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है तो कौन सा क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा, सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है तो कौन सा क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा। और अब हम बात करते हैं असाइनमेंट के बारे में, असाइनमेंट के लास्ट डेट के बारे में कि आपको IGNOU में असाइनमेंट कब सबमिट करना होता है, तो वो भी आप समझ लीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया एग्जाम दो सेशन में होते हैं, जून में और दिसंबर में। तो जून एग्जाम के लिए आपको असाइनमेंट मार्च में सबमिट करना होता है, इकतीस मार्च रहता है लास्ट डेट। और दिसंबर एग्जाम के लिए आपको असाइनमेंट सितंबर में सबमिट करना होता है, तीस सितंबर रहता है लास्ट डेट। लेकिन ये जो लास्ट डेट रहता है इसको बाद में एक्सटेंड भी कर दिया जाता है। और वहीं बात करें कि आपको असाइनमेंट कैसे जमा करना होता है, तो आपको जो भी आपका रीजनल सेंटर है उनके तरफ से आपको बताया जाएगा। इसमें आपको ऑनलाइन भी सबमिट करने के लिए कहा जा सकता है, ऑफलाइन भी कहा जा सकता है, या फिर कोरियर के माध्यम से भी सबमिट करने के लिए कहा जा सकता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाता है। और एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूं, IGNOU में एग्जाम देने से पहले आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका असाइनमेंट बना करके सबमिट करना होता है। असाइनमेंट का जो क्वेश्चन पेपर है वो आप इस वाली वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इनका आंसर चाहिए, जैसे कि यहाँ पर आप कोई भी क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करेंगे, जैसे कि मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ, एक यही क्वेश्चन पेपर हो गया और नीचे करेंगे तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं जिसका आंसर आपको लिखना होता है। तो अगर आपको असाइनमेंट का आंसर नहीं मिलता है या फिर असाइनमेंट बनाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं कि ये जो WhatsApp नंबर है इस WhatsApp नंबर पर आप हमारे टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं और जो असाइनमेंट का आंसर है पीडीएफ फॉर्मेट में, ऐसा असाइनमेंट का आंसर टाइप फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। ये जो WhatsApp नंबर है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है।
इसके अलावा IGNOU में क्या रहता है कि IGNOU के जो नए बच्चे हैं, अगर आप स्टार्टिंग से ही अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो आप IGNOU से गोल्ड मेडल का अवार्ड भी प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा गोल्ड मेडल का अवार्ड जो कि आप देख सकते हैं, इस पर आपका नाम लिखा हुआ रहेगा। अगर आपको ये मिलता है तो आपका प्रोग्राम कोड, आपका इनरोलमेंट नंबर है और साथ ही में पच्चीस हजार रुपए का आप कैश प्राइज भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इन सब चीजों के लिए क्या करना होता है, क्या क्राइटेरिया रहता है, तो उसके लिए आपको ये वीडियो देखना होगा। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और अब हम बात करते हैं क्लासेस के बारे में। तो जो आपका क्लासेस है या तो ये ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। आपको क्या करना होगा, इस वाले वेबसाइट पर आना होगा। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा। आपका जो भी रीजनल सेंटर है, रीजनल सेंटर आपका कौन सा है, आपके एडमिशन के एप्लीकेशन फॉर्म पर लिखा होगा ऊपर ही। जैसे कि कोलकाता है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी आपका रीजनल सेंटर है सभी में आपको यहाँ पर काउंसलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपका क्लासेस जब भी होगा ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, उसका जो शेड्यूल है वो यहीं पर अपडेट किया जाएगा। शेड्यूल निकालने के लिए जो भी आपका प्रोग्राम कोड रहता है उस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका शेड्यूल ओपन हो जाएगा। अगर ऑनलाइन होता है तो लिंक दिया जाएगा, ऑफलाइन होता है तो यहाँ पर आपको एड्रेस दिया जाएगा जहां पर आपको क्लास लेने के लिए जाना होगा। और अब हम बात करते हैं किताबों के बारे में कि IGNOU में जो किताब रहता है वो आपको किस तरीके से मिलता है। तो जब आपने एडमिशन का एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था तो वहां पर अगर आपने ओरिजिनल किताब का ऑप्शन सेलेक्ट किया था प्रिंटेड स्टडी मटेरियल, तो ऐसे में क्या होगा कि जो किताब है IGNOU में जो भी आपका रजिस्टर एड्रेस है आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा। और किताब आपको कब तक मिल जाएगा उसका स्टेटस भी आप यहीं से चेक कर सकते हैं इस वाले वेबसाइट से। यहाँ पर अभी लिंक अपडेट नहीं हुआ है July 2024 का, यहाँ पर ऊपर लिंक अपडेट किया जाएगा तो यहीं से आप स्टेटस को देख सकते हैं। और अगर आपने एडमिशन के वक्त पीडीएफ फॉर्मेट का किताब सेलेक्ट किया था तो IGNOU का ये जो वेबसाइट है यहाँ से आप पीडीएफ की किताबें डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पर ये जो आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर जो भी आपका कोड है वो आप इस तरीके से लिखेंगे, सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको पीडीएफ फॉर्मेट का किताब मिल जाएगा, इंग्लिश मीडियम का, हिंदी मीडियम का। यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर खंड वाइज किताब आ जाएगा, फिर आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज किताब मिल जाएगा और यहाँ ओपन पर क्लिक करते ही जो आपका IGNOU का किताब है, स्टडी मटेरियल है, वो इस तरीके से आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये रहता है आपका IGNOU का किताब जिसे आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं री रजिस्ट्रेशन के बारे में, तो इसको भी आप ध्यान से समझ लीजिए। Re-Registration क्या होता है, जब आपको एक क्लास से दूसरे क्लास में एडमिशन लेना होता है, जैसे कि आप फर्स्ट ईयर में है, जब आप सेकेंड ईयर में एडमिशन लेंगे तो उसी को Re-Registration कहा जाता है। अब ये होता कैसे है, अदर यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि जब IGNOU में आप एडमिशन लेते हैं तो फिर आपको एग्जाम देना होता है। एग्जाम या तो आपका ईयरली बेस्ड होगा या फिर सेमेस्टर बेस्ड होगा। एग्जाम का जब रिजल्ट आएगा या तो आप उसमें पास हो जाएंगे या फिर फेल हो जाएंगे। नेक्स्ट क्लास में एडमिशन कब मिलता है, जब आप एग्जाम में पास हो जाते हैं तो आपको नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिलता है, लेकिन अगर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो आप उसी क्लास में रह जाते हैं। लेकिन IGNOU में अलग होता है। IGNOU में क्या होता है कि जब आप एडमिशन लेते हैं तो उसके बाद आपको एग्जाम देने से पहले या फिर जब भी Re-Registration का फॉर्म आता है आपको Re-Registration करवाना होता है। ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए जब आप एडमिशन लेते हैं तो एक साल बाद Re-Registration करवाना होता है। सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम के लिए जब आप एडमिशन लेते हैं जिस भी सेशन में, तो उसके छः महीना बाद आपको Re-Registration करवाना होता है। उसके बाद फिर आपका एग्जाम होता है ईयरली बेस्ड या फिर सेमेस्टर बेस्ड, फिर आपका रिजल्ट आता है। रिजल्ट में या तो आप पास हो जाते हैं या फिर फेल हो जाते हैं। नेक्स्ट क्लास में आपको एडमिशन कब मिलता है? जब आप एग्जाम में पास हो जाते हैं तो नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिल जाता है। लेकिन IGNOU में एक खास बात है कि अगर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं या फिर एग्जाम देने के लिए जाते ही नहीं है या फिर एग्जाम फीस जमा कर देते हैं लेकिन एग्जाम देने नहीं जाते हैं, तब भी आपको सेकेंड ईयर में या फिर नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिल जाता है। और जो एग्जाम में आप फेल हो जाते हैं या फिर नहीं देने के लिए जाते हैं उसे आप अगले सेशन में दे सकते हैं। और एग्जाम में फेल हो जाते हैं तो आपको दोबारा से एग्जाम फीस जमा करना होगा और अगले सेशन में एग्जाम दे सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको इतना ही बताना था। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।